इंडिया एक Parliamentary Form of Government के सिस्टम पे चलता है। सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल दोनों ही जगह जो सरकार है वो बहुमत से, मेजॉरिटी से बनाई जाती है। अगर हेड ऑफ द स्टेट को ये लगता है, मतलब कि सेंट्रल लेवल पर राष्ट्रपति या फिर स्टेट लेवल पर राज्यपाल गवर्नर को ऐसा लगता है कि इस सरकार ने बहुमत खो दिया है, इस सरकार ने मेजॉरिटी खो दी है, तो वो Floor Test के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। केंद्र के लेवल पे जो Floor Test होता है वो लोकसभा में होता है और राज्य के लेवल पे जो Floor Test होता है वो विधानसभा में होता है। रिसेंटली भारत के दो राज्यों में, महाराष्ट्र और बिहार में Floor Test हुआ। क्या है Floor Test, कॉन्स्टिट्यूशन इसके बारे में क्या बोलता है, सुप्रीम कोर्ट की क्या लैंडमार्क जजमेंट्स हैं और UPSC ने Floor Test के ऊपर पिछले कुछ वर्षों में क्या क्वेश्चंस पूछे हैं, सारी बातें इस पर्टिकुलर video में करेंगे। Presented by me Mudit Gupta. Unacademy subscribe करने के लिए use the Referral Code MUDITGUPTA, 20% discount के लिए Unlock ऑफर चालू है 26 August तक। Do subscribe to that. साथ में अनअकैडमी के फिजिकल नोट्स अब मिल रहे हैं, so do enroll for that as well. 25 August से नए बैचेस शुरू हो रहे हैं इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल में। साथ के साथ अनअकैडमी प्रयास ऑफलाइन टेस्ट सीरीज जो कि 25 August तक वैलिड थी, आज तक वैलिड थी, यहाँ पे नॉन स्टॉप टेस्ट होंगे आपके मेंस के पैटर्न पे। एंड ऑल्सो 28 August को सुबह 11 बजे अपना कॉम्बैट होगा। optional के बैचेस शुरू हो चुके हैं इंग्लिश हिंदी और बाइलिंगुअल में। तो ये जो Floor Test का पूरा मसला है, सबसे पहले बिहार की वजह से और महाराष्ट्र की वजह से न्यूज में रहा है। बेसिकली बिहार में पहले नीतीश कुमार और बीजेपी की साथ में सरकार थी, उसके बाद वो सरकार का गठबंधन टूट गया, कोएलिशन टूट गया और नीतीश कुमार और आरजेडी और जेडीयू का एक अलायंस बनता है। साथ में महाराष्ट्र में अगर हम बात करते हैं तो पहले शिवसेना की, एनसीपी की और कांग्रेस की सरकार थी, वो गठबंधन टूट जाता है और फिर एकनाथ शिंदे वाली जो साइड होती है शिवसेना की, वो और बीजेपी मिलके एक गठबंधन की सरकार बनाते हैं महाराष्ट्र में। दोनों ही जगह पे जब नई सरकार बनती है तो वहां के राज्यपाल गवर्नर ये कहते हैं कि आप विधानसभा में अपना बहुमत साबित करिए, अपना जो मेजॉरिटी है उसको प्रूफ करिए, और उसको प्रूफ करने के लिए दोनों ही जगह पे Floor Test करवाया जाता है। सवाल उठता है कि Floor Test के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। अगर हम संविधान की बात करते हैं तो ये जो टर्म है Floor Test, ये संविधान में मेंशन्ड ही नहीं है। प्रीलिम्स का सीधा सवाल निकलता है यहां से कि Floor Test जो है वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन, कौन से आर्टिकल में मेंशन्ड है, किसी भी आर्टिकल में मेंशन नहीं है। ये जो Floor Test है यूजुअली एक गवर्नर करवाते हैं, गवर्नर की मर्जी होती है कि Floor Test कब करवाना है, कि सरकार जो है क्या उसके पास पूर्ण बहुमत है या नहीं है। हमेशा ध्यान रखेंगे कि सेंट्रल लेवल पे जो Floor Test होता है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में होता है, उसमें राज्यसभा का कोई रोल नहीं होता। और स्टेट के लेवल पे जो Floor Test होता है वो सिर्फ विधानसभा में होता है और वहां पे विधान परिषद का कोई रोल नहीं होता। स्टेट लेवल पे आर्टिकल 164 अनुच्छेद 164 जो है भारतीय संविधान का, यहां पे हमारे को Floor Test का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। Floor Test जो टर्म है ये मेंशन नहीं है, ये जो शब्द है Floor Test ये लिखा हुआ नहीं है, लेकिन इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है, इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो हमारे को अनुच्छेद 164 में दिया हुआ है स्टेट लेवल के लिए।
आर्टिकल 164 कहता है कि जो राज्य मंत्री परिषद है, जो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, वो विधानसभा में कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे। मतलब कि जो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो विधानसभा की तरफ आंसरेबल होंगे। उनके पास हर समय विधानसभा का सपोर्ट होना चाहिए, उनके पास हर समय विधानसभा का कॉन्फिडेंस होना चाहिए, उनके पास हर समय विधानसभा का विश्वास होना चाहिए। इसे कहते हैं Parliamentary Form of Government, जहां पे मंत्रिमंडल जो होता है वो सेंट्रल लेवल पे लोकसभा और राज्य के लेवल पे विधानसभा पे विश्वास होना चाहिए, तभी सरकार चल पाएगी, वरना सरकार डिसॉल्व कर दी जाती है। ये जो Floor Test का कॉन्सेप्ट है वो ये Collective Responsibility के कॉन्सेप्ट से ही निकल के आता है। तो Floor Test ये वर्ड संविधान में मेंशन नहीं है, लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है Collective Responsibility का, वो हमारे को स्टेट के लिए 164 और यूनियन लेवल के लिए आर्टिकल अनुच्छेद 75 में दिया हुआ है। तो हमारा जो पूरा का पूरा पार्लियामेंट्री ढांचा है वो इस तरीके से काम करता है कि हमारे यहाँ जो एग्जीक्यूटिव है, मतलब कि जो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके पास विधानसभा का, और जो यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके पास लोकसभा का विश्वास होना चाहिए। अगर कभी ऐसा लगता है कि मंत्रिमंडल के पास विश्वास नहीं है तो केंद्र के लेवल पे राष्ट्रपति ये बोल सकते हैं कि आप लोकसभा में अपना कॉन्फिडेंस साबित करिए, अपनी मेजॉरिटी साबित करिए। स्टेट लेवल पे जो गवर्नर हैं वो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को यह आदेश दे सकते हैं कि आप अपनी मेजॉरिटी, अपना कॉन्फिडेंस प्रूव करिए। ये कॉन्फिडेंस होना जरूरी है। अगर ये कॉन्फिडेंस नहीं हुआ तो सेंट्रल लेवल पे केंद्र मंत्रिमंडल और स्टेट लेवल पे स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिजाइन करना पड़ेगा। आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि चाहे सेंट्रल लेवल हो लोकसभा या स्टेट लेवल हो विधानसभा, दोनों ही जगह पे ये जो हमारे को कॉन्फिडेंस प्रूफ करना होता है, ये जो मेजॉरिटी प्रूफ करनी होती है, ये सिंपल मेजॉरिटी से करनी होती है। सिंपल मेजॉरिटी का मतलब है majority of the members present and voting. जितने भी, अ, मेंबर्स उपस्थित हैं और जितने मतदान कर रहे हैं उनका हमारे को साधारण बहुमत चाहिए होता है, उनकी सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है। मतलब कि अगर सदन में 100 लोग बैठ के वोट डाल रहे हैं, 100 people are sitting and voting, present and voting, तो उसमें से हमारे को 51 वोट्स चाहिए अपना बहुमत साबित करने के लिए। तो ये जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है Collective Responsibility का, ये जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है Floor Test का, इसके लिए हमारे को सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है। सेंट्रल लेवल पे सिंपल मेजॉरिटी लोकसभा में चाहिए और स्टेट लेवल पे जो मेजॉरिटी है वो हमारे को विधानसभा में चाहिए, राइट। ये जो पूरा का पूरा Floor Test का कॉन्सेप्ट होता है ये गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर होती है कि गवर्नर जब चाहें तब Floor Test बुला सकते हैं। तो देखिए अभी क्या हुआ कि नीतीश कुमार और बीजेपी की सरकार थी, वो गठबंधन टूटा, आरजेडी और जेडीयू की नई गठबंधन की सरकार बनती है। गवर्नर को यह महसूस हुआ कि शायद ये जो नया गठबंधन बना है इनके पास बिहार विधानसभा का कॉन्फिडेंस ना हो, इसलिए बिहार में राज्यपाल गवर्नर ने बोल दिया कि आप जाइए बिहार विधानसभा में और वहां पे अपना बहुमत साबित करिए, वहां पे अपनी मेजॉरिटी साबित करिए।
शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस का जब गठबंधन टूटता है महाराष्ट्र में और एकनाथ शिंदे साथ में बीजेपी अपनी गठबंधन की सरकार बनाते हैं, तो वहां पे महाराष्ट्र के गवर्नर को ऐसा महसूस होता है कि शायद इनके पास महाराष्ट्र के विधानसभा का विश्वास ना हो, महाराष्ट्र के विधानसभा का कॉन्फिडेंस ना हो, उनकी मेजॉरिटी इनके पास ना हो। महाराष्ट्र के गवर्नर ने इनको आदेश दिया कि आप जाइए और अपनी मेजॉरिटी प्रूव करिए महाराष्ट्र की विधानसभा में। मतलब कि जब भी गवर्नर को यह लगता है कि मेरी सरकार के पास अब बहुमत नहीं रहा, विश्वास नहीं रहा, तो वो उनको विधानसभा में Floor Test करने के लिए अपनी मर्जी से बोल सकते हैं। डिस्क्रिशनरी पावर का मतलब है कि यहां पे गवर्नर को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड और एडवाइस की जरूरत नहीं है। गवर्नर बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड और एडवाइस के यहां पे उन्हें Floor Test कंडक्ट करवाने के लिए बोल सकते हैं। एक टर्म और है जो पॉलिटी में यूज होता है, जिसे कहते हैं अविश्वास प्रस्ताव या फिर जिसे No Confidence Motion भी बोला जाता है। ये जो टर्म है No Confidence Motion, ये संविधान में मेंशन नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, लेकिन इसका जो अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट है वो भी सेम है, Collective Responsibility वाला। मतलब कि ये जो Collective Responsibility का प्रिंसिपल हमने देखा कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है, यहां से हमारे पास दो टूल्स आते हैं। एक आता है Floor Test का कि जब गवर्नर को लगता है कि विश्वास नहीं है तो वो विश्वास प्रूव करने के लिए बोल सकते हैं, और दूसरा आता है No Confidence Motion का। No Confidence Motion का मतलब होता है कि सदन में बैठे अगर किसी भी मेंबर को ऐसा लगता है कि इस सरकार के पास बहुमत, कॉन्फिडेंस खत्म हो गया है, तो वो No Confidence Motion पेश कर सकते हैं स्टेट लेवल पे विधानसभा में और सेंट्रल लेवल पे लोकसभा में। फॉर एग्जाम्पल, ये जो आप यहां पे इमेज देख रहे हैं, ये बहुत फेमस इमेज है इंडियन डेमोक्रेसी की। बेसिकली पार्लियामेंट्री लेवल पे नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ No Confidence Motion आया था 2019 में, उन्होंने इस वोट को जीत लिया था। कहने का मतलब है कि उस समय पे 2019 में लोकसभा के कुछ मेंबर्स को ऐसा लगा कि शायद नरेंद्र मोदी सरकार ने अपना कॉन्फिडेंस खो दिया है लोकसभा में, और इसीलिए लोकसभा के कुछ मेंबर्स ने मिलके No Confidence Motion लाए लोकसभा में। तो देखिए, Floor Test जो होता है वो गवर्नर करवाते हैं। Floor Test जो होता है वो गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर होती है कि अगर गवर्नर को लगता है कि सरकार जो है वो बहुमत खो चुकी है। लेकिन जो No Confidence Motion होता है ये सदन के मेंबर्स, हाउस के मेंबर्स करवाते हैं। ये जो No Confidence Motion है लोकसभा में भी पॉसिबल है केंद्र लेवल की सरकार के लिए, और स्टेट लेवल पे भी पॉसिबल है स्टेट लेवल की सरकार के लिए। तो ये जो No Confidence Motion है कहीं पे भी आ सकता है, लेकिन Floor Test और No Confidence Motion दोनों का जो प्रिंसिपल है वो सेम है, Collective Responsibility. Floor Test में गवर्नर देखना चाह रहे हैं कि मेरी सरकार के पास विश्वास है या नहीं है, और No Confidence Motion में विधानसभा के मेंबर देखना चाह रहे हैं कि इस सरकार के पास विधानसभा का विश्वास है या नहीं है।
है same concept, collective responsibility, parliamentary form of government, बस टूल का नाम अलग है। अगर गवर्नर कर रहे हैं तो Floor Test, अगर मेंबर कर रहे हैं तो No Confidence Motion. यह है हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट इस पूरे के पूरे मसले का, राइट। तो हमने कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट देखा, हमने देखा कि किस तरीके से Collective Responsibility का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, Parliamentary Form of Government दिया हुआ है, किस तरीके से गवर्नर और प्रेसिडेंट के पास Floor Test करवाने की। तो हमने देखा कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट कि किस तरीके से Collective Responsibility का concept, Parliamentary Form of Government का कॉन्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है, सेंट्रल लेवल के लिए भी और स्टेट लेवल के लिए भी, और किस तरीके से Floor Test हो या No Confidence Motion हो, ये दोनों एक ही सिक्के की दो साइड हैं और इनका अंडरलाइंग प्रिंसिपल सेम है। अब हम एक कॉन्सेप्ट देखेंगे छोटा सा जिसे कहते हैं Composite Floor Test. ये जो Composite Floor Test होता है, ये कॉन्सेप्ट तब इस्तेमाल किया जाता है जब दो या दो से ज्यादा व्यक्ति सरकार बनाने के लिए अपना दावा ठोक रहे हों। मतलब कि यूजुअली हम आम सिनारियो में क्या देखते हैं कि एक मुख्यमंत्री होते हैं, एक प्रधानमंत्री होते हैं। आप एक ऐसा सिनारियो मानिए कि लोकसभा में दो मंत्री जो हैं एक साथ बोल रहे हैं कि हम प्रधानमंत्री हैं, दो लोग एक साथ बोल रहे हैं कि मैं प्रधानमंत्री हूं, या फिर विधानसभा में दो लोग एक साथ बोल रहे हैं कि मुख्यमंत्री मैं हूं। ऐसे में हमारे को लोकसभा से तय करवाना होगा कि आप किसको प्रधानमंत्री कह रहे हैं, या फिर स्टेट लेवल पे विधानसभा से हमारे को फाइनल करवाना होगा कि सर आप किसको मुख्यमंत्री कह रहे हैं। मतलब कि दोनों कैंडिडेट को सामने खड़ा किया जाएगा लोकसभा में और फिर सिंपल मेजॉरिटी से वोटिंग करवाई जाएगी कि किसके फेवर में ज्यादा वोट आ रहे हैं, या फिर स्टेट लेवल पे दोनों मुख्यमंत्रियों को एक साथ खड़ा किया जाएगा और विधानसभा से पूछा जाएगा कि आप किसको बहुमत दे रहे हैं, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस किसमें है। तो बेसिकली ये Composite Floor Test है, ये Floor Test जैसा ही है, लेकिन बस यहां पे एक फर्क है। उधर हम टेस्ट कर रहे थे एक व्यक्ति का कॉन्फिडेंस, उधर हम टेस्ट कर रहे थे एक व्यक्ति का बहुमत कि उनके पास बहुमत है या नहीं है। यहां पे दो लोग या दो लोग से ज्यादा ये देख रहे हैं कि किसको सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं, किसके पास लोकसभा या विधानसभा का कॉन्फिडेंस है, किसके पास उनका बहुमत है, किसके पास उनका विश्वास है। ऐसी स्थिति में जहां पे दो या दो से ज्यादा लोग प्रधानमंत्री या दो या दो से ज्यादा लोग मुख्यमंत्री बनने का दावा कर रहे हो, उस स्थिति में हाउस में Composite Floor Test करवाया जाता है। इसका जो अंडरलाइंग प्रिंसिपल है वो बिल्कुल सेम है, Collective Responsibility जैसा ही, और ये Parliamentary Form of Government के कॉन्सेप्ट पे ही बेस्ड है। अब सर्वोच्च न्यायालय यानी कि हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी कुछ लैंडमार्क जजमेंट्स देखते हैं कि उन्होंने पिछले कुछ समय में ये Floor Test, Collective Responsibility, governor के रोल के ऊपर क्या-क्या बातें करी हैं। सबसे पहला केस है Shivraj Singh Chouhan versus speaker of legislative assembly of Madhya Pradesh 2020।
2020 में मध्य प्रदेश का केस होता है जहां पे माननीय सर्वोच्च न्यायालय काफी इंपॉर्टेंट बातें बोलता है। यहां से आपके प्रीलिम्स, मेंस, एसे और इंटरव्यू चारों स्टेजेस के सवाल निकलेंगे। सबसे पहले यहां पे सर्वोच्च न्यायालय कहता है कि जो गवर्नर हैं उनके पास डिस्क्रिशनरी पावर है Floor Test करवाने की। मतलब कि जब भी गवर्नर को महसूस होता है कि इस सरकार के पास विश्वास नहीं है विधानसभा का, गवर्नर अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल करके Floor Test बुला सकते हैं। कहने का मतलब है Floor Test बुलाने से पहले गवर्नर को स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड और एडवाइस की जरूरत नहीं है। इसके अलावा शिवराज सिंह चौहान के केस में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने बोला कि गवर्नर जो है वो नई सरकार जो अभी-अभी बनी है या फिर पुरानी सरकार का Floor Test करवा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अभी आपको पता है कि रिसेंटली वेस्ट बंगाल में चुनाव हुआ है जहां पे ममता बनर्जी की सरकार बनाई गई, या फिर अभी उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ है जहां पे योगी आदित्यनाथ की सरकार बनाई गई। अगर वेस्ट बंगाल या उत्तर प्रदेश के गवर्नर चाहें तो वो वहां पे नई सरकार को जो आज चुनी गई है उन्हें बोल सकते हैं कि आप एक काम करिए, विधानसभा में जाइए और अपना बहुमत साबित करिए, उन्हें करना पड़ेगा। या फिर एक ऐसा केस भी हो सकता है कि जहां पे गठबंधन टूटा, नया गठबंधन बना और फिर सरकार आई, जैसा हमने महाराष्ट्र और बिहार के केस में देखा कि पहले वहां पे, अ, उद्धव ठाकरे सरकार थी, वो गई, फिर एकनाथ शिंदे सरकार आई, तो महाराष्ट्र के गवर्नर ने एकनाथ शिंदे सरकार को बोला कि आप अपनी मेजोरिटी प्रूव करके दिखाइए। सिमिलरली बिहार में नीतीश कुमार का पहले बीजेपी के साथ गठबंधन था, वो टूट गया, फिर आरजेडी जेडीयू का गठबंधन हुआ, तो फिर बिहार के गवर्नर ने बोला कि आप अपना कॉन्फिडेंस हमारे को प्रूव करके दिखाइए। कहने का मतलब है शिवराज सिंह वाली जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि चाहे ब्रांड न्यू सरकार हो जो अभी अभी बनी है या फिर सरकारों का गठबंधन टूट रहा हो या बन रहा हो, दोनों ही केसेस में Floor Test पॉसिबल है, राइट। इसके अलावा बिना Floor Test के गवर्नर कभी भी किसी सरकार को नहीं हटा सकते। मतलब कि अगर मैं गवर्नर हूं, मेरे को लग रहा है कि यहां पे जो मुख्यमंत्री और उनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके पास कोई ज्यादा मेजोरिटी नहीं है, तो मैं उनको ऐसे ही बोल के नहीं हटा सकता कि कल से काम पे मत आइएगा। मेरे को विधानसभा में Floor Test करवाना होगा, बिना Floor Test करवाए मैं उनको पावर से नहीं हटा सकता। मतलब कि बिना Floor Test करवाए मैं उनको बर्खास्त नहीं कर सकता। शिवराज सिंह चौहान में और कई बातें बोली सुप्रीम कोर्ट ने। इसके अलावा यह बोला गया कि गवर्नर जब भी Floor Test बुलाएंगे वो इस तरीके से बुलाएंगे कि वो एकदम पॉलिटिकली न्यूट्रल हो। आपको पता है कि ऐसी स्थिति में क्या होता है, हॉर्स ट्रेडिंग काफी ज्यादा होती है। ऐसी स्थिति में क्या होता है, एमपीस एमएलएस का खरीदना बेचना काफी ज्यादा होता है। आपको पता ही है कि वो रिजॉर्ट में ले जाते हैं, बंद करवा देते हैं, जिससे कि एक दूसरे के साथ फोन पे बात ना कर पाएं, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में ना चले जाएं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि इस टाइप का गणित, इस टाइप की मैथमेटिक्स बहुत ज्यादा लगती है, तो गवर्नर को ऐसे समय पे Floor Test बुलाना होगा जब किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का फायदा ना हो रहा हो और जीत एंड में लोकतंत्र डेमोक्रेसी की होनी चाहिए, उन्होंने बोला। साथ में उन्होंने बोला कि जो गवर्नर की डिस्क्रिशन है Floor Test बुलाने की, जो गवर्नर का डिसीजन है कि हम Floor Test बुलाना चाहते हैं, इस पर जुडिशियल रिव्यू लग सकता है। मतलब कि अगर कल को आप ये कहना चाहते हो कि गवर्नर ने जो Floor Test बुलाया ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड था, ये गलत था, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो और केस कर सकते हो कि गवर्नर ने जो डिसीजन लिया था वो गलत डिसीजन लिया था। मतलब कि शिवराज सिंह चौहान केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो गवर्नर का डिसीजन है इसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू लग सकता है। मतलब कि गवर्नर की ये जो पावर है Floor Test बुलाने की, ये पावर एब्सोल्यूट नहीं है, इसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू लगाया जा सकता है। इसके अलावा जब भी विधानसभा में Floor Test होगा तो आपको पता है वहां पे एमएलए आएंगे वोटिंग करने। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि एमएलए की मर्जी है कि वो आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते, उनको फोर्स नहीं किया जा सकता, आप उनको हाउस में आने के लिए फोर्स नहीं कर सकते। अगर कुछ एमएलए नहीं आना चाहते तो वो पूरे तरीके से उनकी मर्जी है। आप मैक्सिमम ये कर सकते हो कि आप एक विप इशू कर सकते हो और अगर उन्होंने विप का पालन नहीं करा तो एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर उनका डिस्क्वालिफिकेशन हो सकता है। तो बेसिकली विप का कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी है, सपोज करिए बिहार में कांग्रेस ने विप इशू करा कि जो विधानसभा में No Confidence, जो विधानसभा में Floor Test हो रहा है वहां पे सारे के सारे कांग्रेस के एमएलए को आना ही होगा। बेसिकली विप का मतलब होता है एक ऑर्डर इशू कर दिया। अगर कांग्रेस ने बिहार विधानसभा में ऐसा कोई ऑर्डर इशू कर दिया, उस केस में कांग्रेस के सारे एमएलए को हाउस में आना पड़ेगा। अगर वो नहीं आते तो उनकी हाउस की मेंबरशिप जा सकती है। मतलब कि अगर आप इंडियन डेमोक्रेसी में विप का पालन नहीं कर रहे तो आपकी हाउस के अंदर सीट जो है वो जा सकती है, ऐसा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है। तो कहने का मतलब है शिवराज सिंह चौहान केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप किसी भी एमएलए को आने के लिए फोर्स नहीं कर सकते। हाँ, अगर पॉलिटिकल पार्टी चाहे तो विप इशू करके अपने पार्टी के एमएलए को इधर Floor Test में बुला सकती है। तो यहां पे शिवराज सिंह चौहान जजमेंट में हमने कई सारे अलग अलग फैसेट्स देखे। इसके अलावा एक और लैंडमार्क केस है जिसे नबाम रेबिया केस बोलते हैं, that is Nabam Rebia versus deputy speaker of Arunachal Pradesh 2016। यहां पे बोला गया कि अगर गवर्नर को ऐसा लग रहा है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने कॉन्फिडेंस खो दिया है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास विधानसभा का भी कॉन्फिडेंस नहीं है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स विधानसभा में अपना बहुमत खो चुके हैं, उस केस में गवर्नर अपनी डिस्क्रिशनरी पावर का इस्तेमाल करके हाउसेस को बुला सकते हैं और Floor Test करवा सकते हैं। आपको ये पता है कि हमारे यहाँ गवर्नर की कॉन्स्टिट्यूशनल पावर होती है हाउस को समन करने की, राइट। नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में क्या होता है कि जब गवर्नर हाउस को समन करते हैं, विधानसभा को समन करते हैं, तो वो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड और एडवाइस पर करते हैं। लेकिन नबाम रेबिया केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर गवर्नर को ऐसा लग रहा है कि state council of minister confidence खो चुके हैं, उनके पास बहुमत नहीं है, उस केस में बिना स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड और एडवाइस के अपनी डिस्क्रिशन का, अपने विवेक का इस्तेमाल करते हुए गवर्नर सेशन बुला सकते हैं, हाउस को समन कर सकते हैं। तो सिचुएशन क्या बनी? Normal circumstances state council of ministers के एड और एडवाइस पे बुलाया जाएगा। अगर बहुमत खो चुके हैं, कॉन्फिडेंस खो चुके हैं, उस केस में गवर्नर अपनी डिस्क्रिशन का इस्तेमाल करके सेशन बुला सकते हैं और Floor Test कंडक्ट करवा सकते हैं। ऐसा इसलिए करवाया गया है, ये नबाम रेबिया में ऐसी जजमेंट इसलिए दी गई है जिससे कि हमारे डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट किया जा सके। इसके अलावा एक केस आता है जिसे कहते हैं जी परमेश्वरा केस। यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि सपोज करिए अभी अभी एक विधानसभा या लोकसभा बनी है, अभी अभी हाउस बना है। जब हाउस नया बनता है वहां पे स्पीकर तो होते नहीं, क्योंकि स्पीकर का तो अभी चुनाव होना है। जो मेंबर्स होते हैं लोकसभा के वो आपस में से ही किसी एक व्यक्ति को स्पीकर की तरह चुनते हैं। जो मेंबर्स होते हैं विधानसभा के वो आपस में से ही किसी एक मेंबर को विधानसभा स्पीकर की तरह चुनते हैं। अगर अभी अभी विधानसभा या लोकसभा बनी है उस केस में स्पीकर तो अभी चुने जाएंगे। अगर ऐसे केस में जब स्पीकर नहीं चुने गए हैं और आप Floor Test करवाना चाहते हो तो आप करवा सकते हो। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने जी परमेश्वरा केस में बोला कि अगर आप ऐसे केस में कोई Floor Test करवाना चाहते हो तो आप करवा सकते हो। सवाल उठता है अगर स्पीकर चुने ही नहीं गए हैं तो ये Floor Test कौन करवाएगा? इधर जी परमेश्वरा केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये प्रो टेम स्पीकर जो होते हैं, टेम्परेरी स्पीकर, वो ये Floor Test करवाएंगे। तो क्या होता है लोकसभा में और विधानसभा में जैसे ही ये सभाएं बनती हैं, जैसे ये हाउसेस का इलेक्शन हुआ, स्पीकर अभी चुने जाने हैं, लेकिन स्पीकर से पहले टेम्परेरी पर्पस के लिए एक व्यक्ति को अपॉइंट किया जाता है जिनको कहते हैं प्रो टेम स्पीकर। और वो प्रोटेम स्पीकर का काम होता है सारे लोकसभा मेंबर्स की शपथ ग्रहण करवाना, ओथ एडमिनिस्टर करना, और स्टेट लेवल पे सारे के सारे विधानसभा के मेंबर्स की ओथ को एडमिनिस्टर करना। इस स्टेट पे अगर प्रेसिडेंट यूनियन लेवल पे और गवर्नर स्टेट लेवल पे Floor Test करवाना चाहते हैं तो करवा सकते हैं और प्रोटेम स्पीकर जो हैं उसको मॉनिटर करेंगे, ऐसा यहां पे बोला गया। मतलब कि जरूरी नहीं है कि आपके पास परमानेंट स्पीकर हो, अगर आपका नया हाउस अभी अभी बना है तो आप प्रोटेम स्पीकर की मदद से भी Floor Test करवा सकते हैं। एक केस है Shiv Sena versus union of India 2019 का केस, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि जो Floor Test है, अगर गवर्नर को यह लग रहा है कि सरकार जो है बहुमत खो रही है या Floor Test होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन में Floor Test करवाने का कोई टाइम नहीं लिखा हुआ। कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि जो आप Floor Test करवा रहे हो वो कितने टाइम के अंदर अंदर हो जाना चाहिए। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने शिवसेना केस में बोला कि अगर आप Floor Test करवाना चाहते हो तो Floor Test आपको जल्दी से जल्दी करवाना चाहिए, सो that democracy को प्रोटेक्ट किया जा सके और हॉर्स ट्रेडिंग को प्रिवेंट किया जा सके। हॉर्स ट्रेडिंग क्या होती है? एमएलएस का खरीदना बेचना, मैंने आपको बताया। तो शिवसेना केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर आपको Floor Test करवाना है तो कॉन्स्टिट्यूशन में तो इसके बारे में कोई टाइम लिमिट मेंशन नहीं है कि दो दिन में हो जाना चाहिए, चार दिन में हो जाना चाहिए, पांच दिन में हो जाना चाहिए, ऐसी कोई भी टाइम लिमिट कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। ऐसे केस में अगर आपको Floor Test करवाना है तो आपको जल्दी से जल्दी करवाना होगा।
एक बात। दूसरी बात यहां पे यह बोली गई कि यूजुअली हमने क्या देखा कि हाउस को समन करने की पावर, हाउस को बुलाने की पावर गवर्नर के पास होती है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एड और एडवाइस पे, और अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर अपना बहुमत खो चुका है तो उस केस में अपनी डिस्क्रिशन का इस्तेमाल करते हुए गवर्नर जो हैं वो हाउस को बुला सकते हैं, समन कर सकते हैं। यहां पे हमारे को यह समझना है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर गवर्नर किसी कारण से Floor Test करवाने के लिए हाउस को समन नहीं कर पा रहे हैं तो हम यानी कि कोर्ट हाउस को समन कर सकते हैं Floor Test कंडक्ट करवाने के लिए। तो मतलब कि यहां पे सुप्रीम कोर्ट के पास हाउस को समन करने की पावर है अगर गवर्नर किसी कारण से हाउस को समन नहीं कर पा रहे हैं तो। इसके अलावा एक केस और है जिसे कहते हैं हरीश चंद्र सिंह रावत केस, जो कि Harish Chandra Singh Rawat versus Union of India 2016 का केस है। यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने एक Floor Test में एक ऑब्जर्वर को अपॉइंट करा था। बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक एजेंट को अपॉइंट करा था यह देखने के लिए कि हाउस में Floor Test ठीक तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे यह बोला कि अगर मैं चाहूं तो Floor Test को न्यूट्रलिटी से और फेयर ट्रांसपेरेंट तरीके से कंडक्ट करवाने के लिए एक ऑब्जर्वर मतलब कि एक सुप्रीम कोर्ट के एजेंट को हायर कर सकता हूं कि हां मेरी तरफ से यह व्यक्ति इस पूरे प्रोसेस को हाउस के अंदर जाके देखेंगे। यूजुअली ये बहुत ही रेयर केस है कि सुप्रीम कोर्ट अपने ऑब्जर्वर को हायर कर रहे हैं, लेकिन हरीश चंद्र सिंह रावत केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि मेरे पास ऐसी पावर है कि मैं किसी ऑब्जर्वर को हायर कर सकता हूं। यहां पे आप ये समझिए कि सुप्रीम कोर्ट ने इतनी सारी बातें बोली। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि मैं हाउस को समन कर सकता हूं अगर गवर्नर नहीं कर पा रहे, मैं ऑब्जर्वर को हायर कर सकता हूं अगर मैं ट्रांसपेरेंसी इंश्योर करना चाहता हूं। इसे कहते हैं system of checks and balances कि अगर सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है कि एग्जीक्यूटिव ठीक से काम नहीं कर रहा, अगर सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है कि लेजिस्लेचर ठीक से काम नहीं कर रहा, उस केस में सुप्रीम कोर्ट जो है इंटरवीन करके system of checks and balances maintain कर सकते हैं। एक और लैंडमार्क केस है यहां पे जिसे कहते हैं S R Bommai versus Union of India, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर मुख्यमंत्री Floor Test को फेस नहीं कर रहे, सपोज करो गवर्नर ने कल, कल सुबह Floor Test बुलाया, उस Floor Test में मुख्यमंत्री आए ही नहीं, तो एस आर बोम्मई केस में यह बोला गया कि अगर मुख्यमंत्री Floor Test में आए ही नहीं तो यह माना जाएगा कि इन्होंने हार मान ली है और ये अपना बहुमत खो चुके हैं। ऐसे केस में गवर्नर को किसी और को मुख्यमंत्री के पद पे अपॉइंट कर लेना चाहिए, किसी और को मुख्यमंत्री की तरह अपॉइंट कर लेना चाहिए। ये एस आर बोम्मई केस में बोला गया कि अगर चीफ मिनिस्टर जो है वो फेस करने आते ही नहीं Floor Test को। तो हमने कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट देखे कि Parliamentary Form of Government क्या होती है, हमने Collective Responsibility देखा, Floor Test देखा, No Confidence Motion देखा, Composite Floor Test क्या होता है वो देख लिया, सुप्रीम कोर्ट की छह लैंडमार्क जजमेंट देख ली। अब देखते हैं कि यहां से UPSC ने क्या-क्या पीवाईक्यूज पूछे हैं। इससे पहले अनअकैडमी सब्सक्राइब करने के लिए use the Referral Code Mudit Gupta, और इसका पीडीएफ जो है, हैंडआउट जो है वो आपको इस Telegram चैनल पे मिल जाएगा।
प्रीलिम्स 2007 में एक सवाल पूछा गया था, एसर्शन रीजन टाइप सवाल था, काफी इजी सवाल था। Council of minister in the union of India is collectively responsible to both Lok Sabha and Rajya Sabha. अब ये स्टेटमेंट तो हमारे को दिख रहा है बिल्कुल गलत है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है यूनियन लेवल पे, वो सिर्फ लोकसभा के लिए कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होता है, मैंने अभी आपको बताया। आंसर हो गया D, A is false, R is true, right. 2013 में एक सवाल पूछा गया था, the council of minister in the centre shall be collectively responsible to the parliament. ये स्टेटमेंट गलत है। पार्लियामेंट में लोकसभा भी होती है और राज्यसभा भी होती है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा की तरफ रिस्पॉन्सिबल होता है। तो स्टेटमेंट वन गलत है। एलिमिनेशन टेक्निक लगाएंगे यहाँ पे, वन गलत है, वन गलत है, वन गलत है, आंसर हो गया बी। ये जैसे मैंने यहाँ पे सॉल्व करा है, प्रीलिम्स में आप भी इसी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि एक स्टेटमेंट सॉल्व करो और ऑप्शंस को एलिमिनेट करो। देखो कितनी जल्दी सवाल हो गया। मुख्य परीक्षा का एक सवाल बना था, do you think that constitution of India does not accept strict separation of power, rather it is based upon the principle of checks and balances, explain. अभी मैंने आपको ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट इतना प्रोएक्टिवली एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के काम को देख रहा था, Floor Test बुला रहा था, ऑब्जर्वर अपॉइंट कर रहा था, उसके अलावा ये कह रहा था कि मैं हाउसेस को समन कर सकता हूं, अलग अलग जजमेंट्स दी गई हैं, गवर्नर की पावर डिफाइन करी गई है। तो हमने देखा कि किस तरीके से चेक्स एंड बैलेंसेस के कई सारे फॉर्डर पॉइंट्स हमारे को इस आंसर के लिए यहाँ पे मिलते हैं। इसके अलावा 2014 में एक सवाल पूछा गया था कि starting from the basic structure doctrine the judiciary has played a highly proactive role in ensuring that India develops into a thriving democracy. वो ये कह रहा है कि भारत में लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए हमारी न्यायपालिका ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करा है। In the light of this statement evaluate the role of judicial activism in achieving the ideals of democracy. वो कह रहा है कि यहां पे जो अपना न्यायिक सक्रियता है, जो हमारा जुडिशियल एक्टिविज्म है, उसने क्या महत्वपूर्ण रोल प्ले करा डेमोक्रेसी को एनहांस करने के लिए, वो हमारे को यहाँ पे हाईलाइट करना है। अगेन हमने सारे पॉइंट देख लिए कि किस तरीके से Floor Test बुलाया जाता है, गवर्नर की पावर्स डिफाइन की गई, ऑब्जर्वर हायर कर सकते हैं और इसके अलावा समन कर सकते हैं हाउसेस को, ये सारी की सारी बातें हमने यहाँ पे देखी। तो वो फॉर्डर पॉइंट्स आप इधर लिखेंगे, राइट। तो हमने देखा constitutional aspect, composite floor test, landmark judgments और पीवाईक्यूज। आई होप आपको ये सब समझ आया होगा। Let's crack it.